हलो फ्रेंड्स रेया फेशन में आपका स्वागत है फ्रेंड्स हमारे सब्सक्राइबर की डिमांड पर हम ये वीडियो बना रहे हैं कि सिलाई मशीन में कपड़ा आगे नहीं बढ़ रहा है फ्रेंट सिलाई मशीन में कपड़ा आगे नहीं बढ़ने के कहीं कारण हो सकते हैं आज हम इनी समश्याओं और उनके समादान पर चर्चा करेंगे हम आपको बताएंगे कि कैसे इन समश्याओं को आप घर बेटे ठीक कर सकते हैं सबसे पहले आप फुट को चे करें कि फुट ज़्यादा नीचे से गिस तो नहीं गया तो उसके लिए आप फुट को खोल लीजे ये देखें फुट नीचे से बिल्कुल नहीं गिस रहा है अभी मतलब ये समश्याओं फुट की वज़े से नहीं हो रही है फुट जादतर इसलिए गिस जाता है कि कुछ लोग बोबिन परते समय फुट को नीचे ही रहने देते हैं उपर उठा कर नहीं रखते हैं अगर आप फुट को यहां से देखें ये लिवर है इसको इस तरह से जैसे फुट लगा हुए और आप इस लिवर को उपर उठा कर छोड़ दे तो ये फुट प्रेसर फुट नीचे से गिसेगा नहीं यहां पर बहुत ज़्यादा स्क्रेच आ जाते हैं इसी वज़े से कपड़ा हमारा स्मूथली आगे नहीं बढ़ पाता है उसको थोड़ा सा आपको खींच कर बढ़ाना पड़ता है अगर ऐसी प्रोब्लम है तो आप फुट चेंज कर ले तो अब मैं आपको दूसरा कारण बताती हूँ फीट डोग के दाथ गिस जाते हैं तब भी कपड़ा साइडंग से आगे नहीं बढ़ता यह देखें मैं आपको बताती हूँ यह फीट डोग है यह टीत गिस जाते हैं तब भी कपड़ा आसानी से आगे नहीं बढ़ पाता है तब भी हमारे यह समझा आती है तो उसके लिए आप यह फीट डोग चेंज कर ले अब मैं आपको इसका तीसरा कारण बताती हूँ यदि आपकी मशीन में फीट डोग नीचे है तब भी कपड़ा आगे नहीं बढ़ेगा आप यह देखें आप उंगली से इस तरह से महसूस करके देखें आप हैंड वील से इसको दीरे से चलाते जाए यह देखें अभी फीट डोग उपर है यह देखें और इस तरह से आप इसको चेक कर लिए जिए पर चेक करते वक्त आप ज्यान रखें आपके उंगली में नीडल नहीं चुप जाए तो अगर आपके फीट डोग नीचे है तो उसको उपर उठाने का भी मैं आपको बताऊंगे आप उसको कैसे उपर उठा सकते हो इसके लिए हम नीडल प्लेट को सही करना यहां पर एक इसकुरूदेर का इसक पर यह हमने यहां से लूज कर दिया अब मैं बताती हूँ आपको कि आपको टीट को कैसे अरजेस्ट करना यह देखे यहां से हम इसको अरजेस्ट करेंगे यह देखे इस तरह यह टीट अभी नीचे आ रहे है यह देखे यह ल अब मैं इधर से भी आपको बताना चाहूंगी कि आपको कैसे उपर उठाना है एक बार मैं फिर आपको इसको टीत को नीचे करके बता रहे हूं यह देखे यह देखे टीत प्लेट नीचे जा रही है और फिर से आपको उपर करके बताती हूं यह देखे टीत उपर उठ रहे ह अब मैं आपको मशीन के नीचे से भी बताना चाहती हूँ यह याँ पर एक लिवर है देखे यह लिवर है यह देखे इसको आपको इस तरह से करोगे यह नीचे आगे टीट और अगर इसको उपर उठाना तो यहां से इसको दबाओगे तो यह उपर उठ जाएंगे देखे मैंने आपको नीचे से भी बता दिया और मशीन के यहां उपर से भी बता दिया जहां पर आपको सेट रखना वहां पर रखे इस कुरू को टाइट कर दें तो वह उपर उठ जाएंगे लेकिन हो सकता है आप से एक बार में सेटिंग नहीं हो तो आप थोड़ा थोड़ इस पर जो दो स्क्रू लगे होए अगर वह लूज है तब यह कपड़ा आगे नहीं बढ़ेगा तो आप इसको टाइट कर ले दोनों स्क्रू को और यहां से आप थोड़ा इनके उपर जो कच्रा पसा होता है उनको भी साप कर ले यह भी एक कारण होता है कि कपड़ा आगे स्टिच लें सही कर लें कि आपको कितने पर रखनी है यह रिवर्स लिवर है यह कभी कभी जैसे आप बीच में जाकर अटक गया तब भी कपड़ा आगे नहीं बढ़ पाता है तो आप इसको इस तरह से ले जाकर चोड़ से छोड़ दीजिए इससे यह सेट हो जाएगा एक कॉर कारण होता है फ्रेंड्स कपड़े पर प्रेयसर पुट का सही दभाव नहीं होना यह इससे हम दबाव कंजादा करते है जैसा कपड़ा हot झाल है गतर जैसलिए पतल्य कपड़ा हो तो दबाव कंपर हों आपको कंण और यह मोटा कपड़ा है तो हम इस तो पह उस तरह का आप दबाव कम ज़्यादा कर सकते हो पपड़े के according दबाव कम ज़्यादा कर सकते हैं अब हम प्लेट और फुट दोनों लगा देते हैं यह निडल प्लेट भी हम लगा देते हैं हमने इसकी सेटिंग डिश्टब की क्योंकि आपको बताना था इसलिए अब हम इसक को चला कर चेकर लेते हैं कि इसकी सेटिंग कैसे हूई है यह देखे एकड़म कपड़ आप इसस तरह से इसकी सेटिंग चेक कर सकते वाप हलका सा और फिर inf पहलका का सव सद्पार देखें कपड़ा आसानी से यह फेह फिर देखें ओ फिरविक सेय साइभ हो गई इस तरह से आप तींद का अर्जेश्मेंट फुद ही घर पर कर सकते हो फ्रेंड्स इस तरह से आपकी सिलवी मशीन में छोट छोटी शमश्याओं को आप घर पर ही ठीक कर सकते हैं और इससे आपका पेसा और समय दोनू की बचत होगी फ्रेंड्स आप मेरे चैन झाल झाल